ये है सोनी ब्रांड की तरफ से latest camera Sony A7C Mark II, एक ऐसा कैमरा जो 2023 एंड 2024 में one of the best mirrorless full frame camera है 2 लाख बजट में। एंड आज की वीडियो में हम करने वाले हैं इस कैमरा की कैपेबिलिटीज को टेस्ट, देखते हैं फोटोज और वीडियोस में ये कैमरा कैसे परफॉर्म करता है और क्या-क्या लिमिटेशंस हमें इस कैमरा में देखने को मिलती है। And by the way guys, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो इस वीडियो को गाइस मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, एक है photography पार्ट और एक है videography पार्ट। तो सबसे पहले ये फिगर आउट करते हैं कि जो A7C Mark II है ये photography के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा परफॉर्म करता है। तो A7C Mark II में इंस्टॉल्ड है 33 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर, जिसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप हाई क्वालिटी में हाई डिटेल में फोटोज को कैप्चर तो कर ही सकते हैं, लेकिन इसके अलावा अगर आप लेट्स से वेडिंग photography करते हैं तो आप हाई क्वालिटी में एल्बम्स को बड़े साइज में भी प्रिंट्स करवा सकते हैं, जिसमें बहुत अच्छी आपको डिटेल देखने को मिलेगी। चलिए गाइस, स्पेसिफिकेशन के अलावा कुछ आपको मैं प्रैक्टिकली फोटोज के सैंपल्स दिखाता हूं जो मैंने अलग अलग लाइटिंग सिचुएशंस में कैप्चर करे एंड लेट्स सी हमें कैसी ओवरऑल डिटेल्स या फिर क्वालिटी इमेज में देखने को मिलती है।
तो इस कैमरा की जो कलर साइंस है बहुत ही नेचुरल है, यानी कि हमें कलर जो है बहुत ही न्यूट्रल और बढ़िया देखने को मिलते हैं, ना कम ना ज़्यादा। मतलब आप वाइब्रेंसी बाद में बढ़ा सकते हैं, आपकी मर्जी है, आप सेटिंग्स में भी बढ़ा सकते हैं या फिर खुद से एडिटिंग करके भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन ओवरऑल जो कलर्स है आपको जो मिलते हैं वो नेचुरल मिलते हैं, ताकि आप अपने अकॉर्डिंग जो है फ्लेक्सिबिलिटी के साथ उसको एडजस्ट भी कर सकें। इसके अलावा बात करें स्किन टोन की, तो बहुत ही नेचुरल स्किन टोन जो है ये कैमरा प्रोड्यूस करता है। एज यू कैन सी जो फेस पे स्किन टोन है किसी भी ह्यूमन की अगर हम कैप्चर कर रहे हैं, बहुत ही जेन्युइन या फिर बहुत ही नेचुरल हमें देखने को मिलती है। तो ओवरऑल चाहे बात हो कॉन्ट्रास्ट की, सेचुरेशन की या फिर ओवरऑल डिटेल्स की, जैसे कि शार्पनेस, वो हमें इनफ गुड देखने को मिलती है। और सबसे इंप्रेसिव है इसका फोकस, बहुत जल्दी ह्यूमन या फिर किसी भी सब्जेक्ट को फोकस कर लेता है। इसके अलावा बात करें क्वालिटी की, तो एज यू कैन सी अगर मैं फोटो को इतना ज़्यादा जूम करूँ तो भी डिटेल बहुत बढ़िया मेंटेन रहती है, यानी कि आप सभी फोटोज़ को जो है जूम या फिर क्रॉप करके अपने अकॉर्डिंग एडिटिंग में जाके रिकम्पोज भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल गाइस सोनी का A7C Mark II बहुत ही high end quality photos produce करता है, जिसको आप वर्सेटाइल तरीके से यूज कर सकते हैं, जैसे कि वेडिंग्स में या फिर इवेंट में, या फिर अगर आप कंटेंट क्रिएशन करते हैं तो भी कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप प्रोफेशनल वर्क इस कैमरा से ईजिली कर सकते हैं photography के पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो इस कैमरा में जब मैं photography कर रहा था तो कुछ चीज़ें मेरे को यूजर एक्सपीरियंस में बहुत अच्छी लगी, जैसे कि A7C Mark II में हमें फुली डेडिकेटेड जो है टच स्क्रीन देखने को मिलती है। अब ये पॉइंट मैं हाईलाइट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि सोनी के बहुत ही लिमिटेड कैमरास है जिसमें हमें पूरी टच स्क्रीन ऑपरेशन का फीचर देखने को मिलता है। इनफैक्ट जो इससे पहले वाला मॉडल था A7C जो मार्क टू नहीं है, सिर्फ नॉर्मल जो मॉडल है उसके अंदर हमें पूरी जो है टच स्क्रीन देखने को नहीं मिलती थी, वो पार्शियल टच स्क्रीन थी। लेकिन अब हम इस कैमरा को जो है फुली टच स्क्रीन की मदद से ऑपरेट कर सकते हैं, जो मेरे को बहुत ही अच्छा पॉइंट लगा जिसको मैंने तभी स्पेशली हाईलाइट किया है। इसके अलावा ये कैमरा ऑटो रोटेट फीचर्स को भी सपोर्ट करता है, जैसे कि अगर आप कैमरा को हॉरिजॉन्टल मोड में यूज करेंगे तो आप कैमरा को हॉरिजॉन्टल स्क्रीन में यूज कर सकते हैं, प्रीव्यू सारा जो है हॉरिजॉन्टल मोड में देख सकते हैं। और अगर आप कैमरा को वर्टिकल मोड में यूज करते हैं तो सारा जो यूजर इंटरफेस है, स्पेशली जब हम प्रीव्यू करते हैं या फिर अगर हम लाइव व्यू देखते हैं तो वो हमें वर्टिकल मोड में रोटेट होकर दिखता है, जो मेरे को बहुत ही अच्छी चीज़ लगी और ये मैंने बहुत ही कम कैमराज में देखा है। और इस फीचर का फायदा ये है कि हम वर्सेटाइल तरीके से इस कैमरा को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों कंटेंट में जो है यूज कर पाते हैं। अब photography के पॉइंट ऑफ व्यू से बात आती है फोकसिंग की, तो A7C Mark II में हमें AI प्रोसेसिंग की जो है फोकसिंग पावर देखने को मिलती है, जिसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि कोई भी सब्जेक्ट आपके फ्रेम में होता है, चाहे वो ह्यूमन हो, चाहे वो एनिमल हो या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, ये कैमरा ऑटोमेटिकली उसको ट्रैक कर लेता है। इनफैक्ट अगर आपका सब्जेक्ट let's say कोई ह्यूमन है, वो मूव भी कर रहा है तो भी ऑटोमेटिकली जो है उस पर ट्रैकिंग जो है एनेबल रहेगी और आप इजीली गाइस फोकस कर सकते हैं। जिसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि अगर आप एक बिगनर है, पहली बार कैमरा यूज कर रहे हैं, तो फोकसिंग में आपको कोई भी इशू नहीं मिलने वाला। फुली ऑटोमेटिक जो है ये कैमरा ऑटो फोकस में परफॉर्मेंस दे सकता है। अच्छा गाइस, अगर आप कैंडिड या फिर स्पोर्ट्स photography बहुत ज्यादा करते हैं तो इस कैमरा में हमें मैक्सिमम मिलता है 10 फ्रेम पर सेकंड पर हाई स्पीड शूटिंग करने का फीचर, वो भी व्यू फाइंडर से, और 8 फ्रेम पर सेकंड का फीचर वो है लाइव व्यू से। यानी कि अगर आप व्यू फाइंडर में देखकर फोटोज कैप्चर करते हैं हाई स्पीड शूटिंग में तो एक सेकंड में 10 फोटो लगातार कैप्चर कर सकता है, जिसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि आप कैंडिड photography में बहुत ही बढ़िया जो है अच्छे हाई स्पीड मोमेंट्स को कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा मजे की बात यह है कि इस कैमरा में हमें 10 क्रिएटिव प्रीसेट्स भी मिलते हैं, जिसको आप फोटोज में अप्लाई करके अलग-अलग जो है वाइब या फिर अलग-अलग कलर टोन प्रोड्यूस कर सकते हैं, और जो एक बिगिनर के बहुत काम आता है कि कैसे हम कलर्स के साथ प्ले करके वर्सेटाइल तरीके से अलग-अलग फोटोज में वाइब क्रिएट कर सकते हैं। तो बेसिकली इस कैमरा की photography स्पेसिफिकेशन एक प्रोफेशनल कैमरा के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें इनफ गुड और इनफ पावरफुल देखने को मिलती है। और मजे की बात तो यह है कि इस कैमरा के अंदर हमें लेटेस्ट जो है सोनी का बायोन्स XR प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो सबसे ज्यादा मदद करता है जब आप हाई स्पीड शूटिंग करते हैं या फिर आप हैवी फाइल्स को प्रोसेस करते हैं, तो उस चीज़ को जल्दी से रेंडर करना, जल्दी से प्रोसेस करना, जल्दी से प्रीव्यू करना, वो सारी चीज़ों में जो है ये प्रोसेसर बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसलिए इसके अंदर जो है लेटेस्ट प्रोसेसर को इंटीग्रेट किया गया है। Now moving to the next part जो है लो लाइट परफॉर्मेंस। तो ये कैमरा सपोर्ट करता है 100 से लेके 51,200 तक का ISO power. That means आप एक्सट्रीम लो लाइट सिचुएशन में भी जो है बहुत अच्छी हाई क्वालिटी में फोटोज को कैप्चर कर सकते हैं। आइए गाइज मैं आपको कुछ फोटोज के सैंपल्स दिखाता हूँ, जिससे आपको बेटर आइडिया होगा कि आप जो है किस तरह से जो है लो लाइट परफॉर्मेंस में इस कैमरा से फोटोज को कैप्चर कर सकते हैं।
तो ये सभी फोटोज गाइस हमने नाइट टाइम में लिए हैं और सबसे अच्छी बात मेरे को इस कैमरा की ये लगी कि अगर हम आईएसओ बूस्ट भी कर रहे थे तो भी ग्रेन्स ज़्यादा नहीं आ रहे थे। जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये कैमरा फुल फ्रेम है जो ज़्यादा लाइट कैप्चर कर पाता है, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी प्रोड्यूस कर पाता है और जो प्रोसेसिंग है बहुत ही अच्छी हमें नाइट व्यू में देखने को मिलती है, चाहे बात हो कलर टोन की, कलर्स की या फिर ओवरऑल डिटेल की। और सबसे अच्छी बात मेरे को ये लगी कि हमें जो है नाइट में फोकसिंग में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। और कुछ कुछ फोटोज में मैंने कोशिश करी है आईएसओ बहुत ज़्यादा बूस्ट करूँ, क्योंकि 51,200 200 तक आईएसओ जाता है और इन फोटोज में आप देख सकते हैं आईएसओ बहुत ज़्यादा है, लेकिन क्वालिटी फिर भी मेंटेन है और ग्रेन्स भी कम हमें देखने को मिलते हैं। तो ये है नाइट में क्वालिटी।
अच्छा गाइस, अब बात करते हैं इस कैमरा की डिज़ाइन की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना। पूरा जो कैमरे का डिज़ाइन है कॉम्पैक्ट है और इन हैंड एक्सपीरियंस बहुत प्रीमियम है, लाइट वेट है, इजीली आप बिगिनर भी हैं या फिर इंटरमीडिएट है, मजा आने वाला है आपको कैमरा चलाने में। और इसके अलावा बात करें ओवरऑल इसके, अ, यूएसपी की, यानी कि क्या इसमें बेस्ट है, तो इसमें हमें फ्लिप आउट स्क्रीन मिलती है, जिसमें आप जो है बहुत बढ़िया जो है व्लॉगिंग कर सकते हैं, या फिर वेरी एंगल अगर आप शॉट्स लेते हैं तो आप जो है इसमें देख सकते हैं कैसे आप शूट कर रहे हैं। और फुली टच स्क्रीन तो मैंने आपको बता ही दिया। बाकी गाइस अगर आप डिटेल में यूजर इंटरफेस देखना चाहते हैं जो बहुत ही बढ़िया और फ्रेशली डिजाइन इसमें किया गया, तो मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो रिसेंटली अपलोड करी है, आपको जो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से इस कैमरा को डिटेल में देख सकते हैं कि फर्स्ट इंप्रेशन या फिर हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस इस कैमरा का कैसा है। अब photography के बाद गाइस बात आती है videography की, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ वीडियोस के सैंपल्स दिखाता हूं और फिर हम videography के ऊपर बात करते हैं।
तो अभी टाइम हो रहा है शाम के पाँच, यानी कि पाँच बज चुके हैं, सनसेट का टाइम है, धूप जा चुकी है। और अगर आप इस कैमरा को हैंड हेल्ड यूज़ करने वाले हैं और अगर आप ये देखना चाहते हैं स्किन टोन कैसी आती है, स्टेबलाइजेशन कैसी आती है, या फिर इसका माइक्रोफोन कैसे काम करता है, क्योंकि मैंने कोई भी एक्सटर्नल माइक्रोफोन नहीं लगा रखा, तो इस वीडियो सैंपल से आपको डेफिनेटली आइडिया हो जाएगा। Let's say अगर मैं मूव करता हूँ और इस तरह से अगर हम मूवमेंट करते हैं हैंड हेल्ड या फिर आप कोई भी जनरल वीडियो बनाते हैं, तो ये जो कैमरा है इस तरह की आपको परफॉर्मेंस ऑफर करता है। अब ये आपने डिसाइड करना है कि आपको स्टेबलाइजेशन के लिए गिम्बल यूज़ करना है या फिर नहीं करना, लेकिन हैंड हेल्ड आपको जो है इस तरह की ओवर ओवरऑल परफॉर्मेंस या फिर ओवरऑल आपको स्किन टोन देखने को मिलती है। That's it. तो ये वीडियो गाइज मैंने शूट करी है F E fifty M M lens के साथ में four K twenty four frame per second की स्पीड पर, जिसमें हमें स्टेबलाइजेशन नहीं देखने को मिलती। क्वालिटी आपके सामने काफ़ी हद तक बढ़िया है, बस स्टेबलाइजेशन की मेरे को कमी लग रही है, जो हम अगर स्टेबलाइजेशन वाला लेंस अटैच करें तो बहुत अच्छी अचीव कर सकते हैं। इसके अलावा जो कलर्स है मेरे को बहुत पसंद है, कोई भी मैंने कलर इसमें करेक्शन नहीं करी, कोई भी सैचुरेशन मैंने बूस्ट नहीं करे, straight out of the camera है जो भी आप वीडियो देख रहे हैं, और बहुत ही अच्छी वीडियो इस कैमरा से प्रोड्यूस कर सकते हैं। मतलब जब मैंने वीडियो देखी तो मैं समझ गया कि ये कैमरा ना सबको टारगेट करता है, चाहे आप वेडिंग videography कर लें, चाहे आप व्लॉगिंग करते हैं, चाहे आप कॉन्टेंट क्रिएशन करते हैं। जो वीडियो के फीचर्स है वो ऑलमोस्ट हर तरह के प्रोफेशनल्स को टारगेट करते हैं जो दो लाख के आसपास का कैमरा लेना चाहते हैं। और इस कैमरा में हमें कोई भी रिकॉर्डिंग लिमिट देखने को नहीं मिलती, आप अपने अकॉर्डिंग आधा घंटा एक घंटा जितनी भी देर की वीडियो बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। इसके अलावा इस कैमरा से हम बहुत ही अच्छी नाइट में वीडियो कैप्चर कर सकते हैं। देखो गाइस, मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहूंगा, इस कैमरा की जो बॉडी की पावर है बहुत कमाल की है। अब आप इसके साथ कौन सा लेंस यूज करते हैं जिसका वाइड अपर्चर है या नहीं है, उस पर डिपेंड करता है कि लो लाइट सिचुएशन में कितना अच्छा ये कैमरा परफॉर्म करेगा। लेकिन जो बॉडी की पावर है, जैसे कि फोकस हो गया या फिर आईएसओ हो गया या फिर ओवरऑल प्रोसेसिंग होगी या फिर कलर टोन होगी, वो सभी चीज़ें हमें बहुत अच्छी देखने को मिलती है। और सबसे इंप्रेसिंग बात मेरे को ये लगी, बहुत ही चैलेंजिंग सिचुएशंस में भी इस कैमरा ने फोकस नहीं छोड़ा। तो इस कैमरा का जो एआई एल्गोरिदम है ना, बहुत ही कमाल का है, बहुत ही इंस्टेंट फोकस करता है, बहुत ही जल्दी से जो है आप सारी चीज़ों को फोकस करवा सकते हैं जहाँ पे भी आप करवाना चाहते हैं। इनफैक्ट जो फोकस ब्रीदिंग है वो भी हमें बहुत ही अच्छी और स्मूथ देखने को मिलती है। तो ओवरऑल गाइस चाहे बात हो डे की या फिर नाइट की, आप हर लाइटिंग सिचुएशन में बहुत अच्छी वीडियो इस कैमरा में प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आप हाई एंड प्रोफेशनल काम करना चाहते हैं तो कोशिश करें आप उन लेंसेज को यूज करें जिनमें स्टेबलाइजेशन होती है, ताकि आप और भी बढ़िया hand held video low light situation में या फिर वैसे बना सकें।
अब सोनी का कैमरा है और स्लो मोशन वीडियोस को हम टेस्ट ना करें, ये बहुत ही अनफेयर हो जाएगा। तो सबसे पहले ना अब ये देखते हैं कि स्लो मोशन वीडियोस कैसे हम A7C Mark II में बना सकते हैं और किस रेजोल्यूशन में बना सकते हैं।
तो सबसे पहले गाइस मैं आपको नॉर्मल शॉट दिखाता हूँ कि अगर हम इस सीक्वेंस को नॉर्मली शूट करते तो कैसी वीडियो आती और किस तरह से जो है सारे एक्शंस या फिर सारे मूवमेंट को ये कैमरा रिकॉर्ड करता है। लेकिन जैसे हम इस वीडियो को स्लो मोशन में डालते हैं तो देखो गाइस कितना स्मूथली जो है कैमरा स्लो मोशन करता है। और बात करें कैपेबिलिटीज की तो इस कैमरा में हम फुल एच डी मोड में 120 फ्रेम पर सेकंड की स्पीड पर जो है मैक्सिमम स्लो मोशन कर सकते हैं। और एज you can see जो फोकस है बहुत ही हमें फास्ट देखने को मिलता है, फोकस ब्रीदिंग बहुत स्मूथ है। तो अगर आपको बहुत पसंद है स्लो मोशन वीडियोस तो ये कैमरा आपको बहुत पसंद आने वाला है।
तो Sony A7C Mark II में हम नो डाउट बहुत अच्छी 4K quality में वीडियोस को प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन जब मैंने डिटेल में इस कैमरा को यूज़ किया तो ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं मैंने कुछ लिमिटेशंस को भी फेस किया जो मैं आप, आपके आगे जो है हाईलाइट करना चाहूंगा। तो सबसे पहली लिमिटेशन है रेजोल्यूशन में। अगर हम 4K mode में 24 फ्रेम पर सेकंड या फिर उससे नीचे की वीडियो बनाते हैं तो हमें फुल फ्रेम का पर्सपेक्टिव देखने को मिलता है, पूरी आप आउटपुट जो है सेंसर की निकाल सकते हैं। लेकिन जहां आपने 4K 24 से ऊपर कर दिया रेजोल्यूशन, let's say 4K 30, 4K 60, वहां पे गाइस क्रॉप फैक्टर अप्लाई होता है। That means जो भी वीडियो उस रेजोल्यूशन में बनेगी वो 4K तो होगी, लेकिन क्वालिटी में थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा क्योंकि क्रॉप फैक्टर अप्लाई हो रहा है। इसके अलावा गाइज अगर आप बहुत ही टाइटर एरिया में काम करते हैं जहां पे आपके पास स्पेस बहुत लिमिटेड है, वहां पे अगर आपने इस सेटिंग में क्रॉप फैक्टर अप्लाई करवा दिया तो हो सकता है आपको जो है वो पर्सपेक्टिव ना मिले और आप जो है फ्लेक्सिबिलिटी के साथ शूट ना कर पाए। इसके अलावा गाइज जैसे कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था कि ये कैमरा आता है 2 लाख का, तो 2 लाख के कैमरा में हमें कोई भी इन बॉडी स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलता। अगर आप इसमें लेंस लगाते हैं स्टेबलाइजेशन वाला तो बात अलग है, आपको स्टेबलाइजेशन मिल जाएगी, लेकिन इसमें इन बॉडी स्टेबलाइजेशन हमें नहीं देखने को मिलती। आपको डिजिटल स्टेबलाइजेशन देखने को मिलती है जिसका नाम है एक्टिव स्टेडी स्टेबलाइजेशन। और जब आप उसको अप्लाई करेंगे तो फुल फ्रेम आपको पर्सपेक्टिव नहीं मिलेगा, क्रॉप फैक्टर अप्लाई होगा। बेसिकली जो पूरी वीडियो उसके अंदर क्रॉप होके आपको जो है डिजिटली सॉफ्टवेयर के थ्रू स्टेबलाइजेशन देखने को मिलती है, जो अच्छी है, लेकिन जो इन बॉडी स्टेबलाइजेशन है वो वाली हमें बात देखने को नहीं मिलती। और अगर आप इस कैमरा से हाई एंड सिनेमाटोग्राफी या फिर videography करना चाहते हैं तो ये कैमरा सपोर्ट करता है 10 बिट की वीडियो रिकॉर्डिंग, जिसमें हमें बहुत अच्छी डिटेल देखने को मिलते हैं। और अगर हम 4K 30 frame पर सेकंड की स्पीड पर या फिर उससे नीचे के वीडियो बनाते हैं तो हमें जो है 7K over sampling की डिटेल्स के साथ जो है वीडियो में प्रोडक्शन देखने को मिलती है इस कैमरा के थ्रू। अच्छा गाइस, जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि सोनी के जो कैमराज है बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हैं एस लॉग के लिए, तो इस कैमरा में भी हमें एस लॉग का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको बहुत ही अच्छे सिनेमैटिक लुक एंड फील जो है वीडियो में देखने को मिलेगी। आपको कोई भी जो है कस्टम या फिर अलग से जो है कलर ग्रेडिंग करने की नहीं पड़ेगी। और अगर आप कलर ग्रेडिंग करना भी चाहते हैं तो इस कैमरा में हमें एस लॉग थ्री का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आपको रो कलर्स मिलेंगे वीडियो में, ज़्यादा डिटेल या फिर ज़्यादा प्रोसेसिंग आप जो है खुद पोस्ट प्रोडक्शन में डाल सकते हैं। और सबसे बेस्ट बात मेरे को ये लगी, इसके अंदर हम जो है कस्टम लट्स को भी अप्लाई कर सकते हैं। Let's say आपका कोई अपना कस्टम लट है, इसमें आप डालिए और आप लाइव प्रीव्यू देख सकते हैं कि वो लट जो है रो वीडियो में अप्लाई करने के बाद जो है कैसा होगा। उसके बाद जो आप अपना शूट कंटिन्यू कर सकते हैं।
अच्छा गाइस, इस कैमरा में इसके अलावा और भी बहुत सारे फीचर्स हैं छोटे-छोटे जो बहुत कमाल के हैं, जो मैं इस वीडियो में अगर कवर करता वीडियो 20 से 25 मिनट की पहुंच जाती। लेकिन ओवरऑल ये कैमरा की बात करूं, मेरे को बहुत अच्छा लगा, बहुत सारे फीचर्स ऐसे हैं जो मेरे को इंप्रेसिव लगे। और गाइस ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मुझे इस कैमरा में जो अच्छा लगा जो बुरा लगा मैंने सब जो है इस वीडियो में आपके साथ जो है शेयर किया है। और अगर मैं इसको ए सेवन सी जो पहले वाला मॉडल है उससे कंपेयर करूँ तो बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट हमें A seven C mark two में देखने को मिलती है।
तो ओवरऑल गाइज अगर आप 2 लाख के बजट में एक ऐसा कैमरा चाहते हैं जो बहुत ही बढ़िया photography या फिर videography आपको प्रोडक्शन करके दे और वैल्यू फॉर मनी कैमरा, तो सोनी का A seven C mark two एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसके साथ आप सोनी की एफ ई वाले सभी लेंसेज को जो है यूज कर सकते हैं, जिसमें आप बहुत अच्छी क्वालिटी जो है निकाल सकते हैं। बाकी गाइज आपको ये कैमरा कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। एंड गाइज वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड आप में से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं कि ये कैमरा मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो ऐसा नहीं है गाइस, बहुत सारे ऑफलाइन स्टोर में कैमरा अवेलेबल है। हो सकता है आपको ऑनलाइन ना मिल रहा हो, लेकिन ईजिली जो है नॉर्थ इंडिया साइड जहां मैं रहता हूँ यहाँ तो मार्केट में ईजिली आ चुके हैं, तो आप वहां से बाय कर सकते हैं। तो okay guys, see you all in the next video.